अगर आपके पास बैंक ऑफ इंडिया बैंक का एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड नहीं है तो उसके बिना आप कैसे मोबाइल बैंकिंग इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके बिना आप कैसे मोबाइल बैंकिंग को चला सकते हैं, आज मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूं। तो अगर आपके पास, देखिए मेरे पास बैंक ऑफ इंडिया बैंक का डेबिट कार्ड है, अगर आपके पास नहीं है तो भी आप मोबाइल बैंकिंग को यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपल आपको प्ले स्टोर पे सबसे पहले यहाँ पे आ जाना है। प्ले स्टोर पे आने के बाद आपको ये वाला ऐप इंस्टॉल कर लेना है जिसका नाम है BOI मोबाइल। ठीक है, तो मोबाइल बैंकिंग का ऑफिशियल ऐप है। अगर आप पहले से इंस्टॉल किए हैं तो इसको आप अपडेट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे सिंपल ओपन करेंगे तो अभी बैंक ऑफ इंडिया बैंक ने हाल ही में BOI mobile banking Omni NeoBank करके यहाँ पे लॉन्च किया हुआ है। इसमें सबसे पहले कुछ इस तरीके से परमिशंस आपसे मांगेगा तो इसको सिंपल आप अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो भी लैंग्वेज आप पसंद करते हैं उस लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे ओके करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे एक कंडीशंस आएगा जिसको आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज़ यहाँ पे एक बॉक्स दिख रहा है, इस पर आप टिक करिए और यहाँ पे एक्सेप्ट कंटिन्यू क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए एक्सेप्ट का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आप सिंपल एक्सेप्ट पे क्लिक करिए। जो भी परमिशंस आपसे मांगा जा रहा है सिंपल इसको आप अलाउ कर दीजिए। अलाउ करने के बाद यहाँ पे प्रोसेसिंग होगा, तो यहाँ पे आपको इसके लिए वेट करना है, प्रतीक्षा करना है। यहाँ पे देखिए ओटीपी वगैरह ऑटोमेटिक आता है, कुछ भी आपको मैनुअल फिल करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल आपको यहाँ पे अलाउ कर दीजिए और यहाँ पे वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करिए। देखिए मैं कुछ भी यहाँ पे फिल नहीं कर रहा हूँ। अब देखिए मेरे सामने दो अकाउंट आ रहा है क्योंकि क्योंकि सेम नंबर से दो बैंक अकाउंट रजिस्टर है। जैसे कि मेरा जो मोबाइल नंबर है उसमें दो अकाउंट है, तो यहाँ पे दोनों अकाउंट यहाँ पे शो कर रहा है। तो चलिए मैं यहाँ पे एक अकाउंट को सेलेक्ट कर लेता हूँ इस पे, जिस पे कोई भी डेबिट कार्ड नहीं है, तो उसका भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे डेबिट कार्ड का ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए, उसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ I want to view only right, तो इसको आप यहाँ पर टिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे येस अंडरस्टैंड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने एक एम पिन सेट करने के लिए ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे आप देखिए ओल्ड एम पिन लिखा हुआ है, न्यू एम पिन लिखा हुआ है। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी पहले से एम पिन वगैरह बनाया हुआ था, तो आपके पास यहाँ पे न्यू आता है तो न्यू पे क्लिक करिए। उसके बाद जो भी आप एम पिन सेलेक्ट सेलेक्ट करना चाहते हैं, सेट करना चाहते हैं, वो आप यहाँ पे डाल दीजिए। जैसे कि मैंने डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे एक बार प्रोसीड पे क्लिक करना है, दोबारा आपको एम पिन एंटर कर देना है। तो जो मैंने एम पिन पहले एंटर किया था अभी मैंने सेम एंटर कर दिया। उसके बाद यहाँ पे देखिए सेट एम पिन है, उस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए एम पिन जनरेट हो चुका है, सिंपल आपको ओके कर देना। ऊपर यहाँ पे एसएमएस भी आ चुका है बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से। उसके बाद ये पूछ रहा है कि टच आईडी आपको अनेबल करना है या फिर नहीं, तो अभी मैं इसको अनेबल कर देता हूँ। यहाँ पे अगर आपके मोबाइल में फिंगरप्रिंट होगा तो इस तरीके से आप फिंगरप्रिंट देंगे। तो ये देखिए रजिस्टर्ड हो चुका है सक्सेसफुली। यहाँ पे कुछ नोटिफिकेशन है, इसको आप स्किप कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे जो आपने एम पिन अभी क्रिएट किया है वो एम पिन यहाँ पे एंटर करना है, तो उसके लिए अब यहाँ पे बॉक्स पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एम पिन या फिर आपका जो फिंगरप्रिंट है उसको भी आप देंगे तो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं फिंगरप्रिंट दे देता हूँ।
तो ये देखिए अभी मैंने फिंगरप्रिंट यहाँ पे दे दिया, तो ये देखिए यहाँ पे डैशबोर्ड आ जाएगा। तो इसको मैं नेक्स्ट नेक्स्ट कर देता हूँ, आप डायरेक्टली स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि इस अकाउंट के साथ कोई भी डेबिट कार्ड नहीं है, उसके बावजूद भी मैं मोबाइल बैंकिंग को यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ। तो ये बैंक ऑफ इंडिया बैंक की बहुत ही अच्छी यहाँ पे चीज़ है, जो कि बिना जो है एटीएम कार्ड का भी आप मोबाइल बैंकिंग को यूज़ कर सकते हैं। तो अभी देखिए जिसका अकाउंट होल्डर है वो उसका नाम यहाँ पे शो कर रहा है। तो इसमें सबसे पहले मैं आपको कार्ड दिखा देता हूँ। तो इस पर मैं कार्ड पे क्लिक करता हूँ। तो एक्चुअल जो है यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे कार्ड जो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इनएक्टिव। तो इसमें मुझे कोई भी कार्ड वगैरह नहीं मिला है क्योंकि मेरे घर पे कुछ रिसीव ही नहीं हुआ था। तो इसको मैं एक बार यहाँ पे स्किप कर देता हूँ। यहाँ पे स्किप कर दिया। अब यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे कार्ड देखिए बंद है, इसको यहाँ पे एक्टिवेट वगैरह कर सकते हैं, बट यहाँ पे मुझे कुछ करना नहीं है। यहाँ पर ट्रैक कर सकते हैं। तो ये सारा कुछ यहाँ पे कुछ है ही नहीं। तो यहाँ पे क्रेडिट कार्ड भी नहीं है, जो कि मैं क्रेडिट कार्ड यहाँ पे डेबिट कार्ड नहीं है तो क्रेडिट कार्ड कहाँ से रहेगा। तो ये देखिए यहाँ पर डेबिट कार्ड के बिना भी आप जो है यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपके पास बैंक ऑफ इंडिया बैंक में अकाउंट है और डेबिट कार्ड नहीं है और आपको बैलेंस जानना है कि आपके बैलेंस में कितना पैसा यहाँ पे रिसीव हो रहा है आपके अकाउंट में, तो एम पिन से अब यहाँ पे जो भी आपने एम पिन सेट किया है वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। तो यहाँ पे ये देखिए एम पिन एंटर हो गया, उसके बाद ओ टी पी आएगा, ऑटोमेटिकली सारा कुछ हो जाएगा। सिंपल आपको कुछ भी नहीं करना है और ये आपका लॉगिन हो जाएगा। इससे एक बेनिफिट ये है कि कई सारे लोगों के पास जो है यहाँ पे अकाउंट होता है, लेकिन उनको ये नहीं पता होता है कि अभी मेरे अकाउंट में बैलेंस क्रिएट हुआ या फिर नहीं। कोई पेंशनर वाला आदमी है तो उनको बार-बार बैंक जाके ये चेक करना पड़ता है कि बैलेंस इसमें आया या फिर नहीं आया। तो इससे ये एक अच्छा है कि आप यहाँ पे मोबाइल बैंकिंग में रजिस्टर करके आप यहाँ पे खुद से भी देख सकते हैं, एम पासबुक सारा कुछ आप देख सकते हैं कि मेरे पास्ट का जो ट्रांजेक्शन है वो कितने यहाँ पे हुए हैं। टोटल बैलेंस जानना है तो यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हैं और ये टोटल बैलेंस यहाँ पे आपको दिखाई देगा। यहाँ से और भी कई सारे ऑप्शन है, फीचर्स है, बट उतने काम के नहीं है, जैसे कि scan and pay, bank transfer. तो ये सब आप तभी कर पाएंगे जब आपके पास डेबिट कार्ड होगा। डेबिट कार्ड नहीं है तो आप ये सारी चीज़ें नहीं कर पाएंगे। सिर्फ आपको यहाँ पे बैलेंस देखने के लिए मिलता है कि आपके अकाउंट में कितने ट्रांजेक्शन्स हुए हैं, बैलेंस कोई आया है या फिर नहीं आया, वो सब यहाँ पे देख सकते हैं, प्रोफाइल देख सकते हैं, बस सिंपल सा। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और अगर आपके पास बैंक ऑफ इंडिया बैंक में अकाउंट है और डेबिट कार्ड नहीं है, मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, तो सिंपल ऐप इंस्टॉल करिए, इस ऐप में रजिस्टर करिए और आपको पूरा पासबुक वगैरह का जानकारी मिल जाएगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।